Hello class fifth, welcome to all of you. As you know हम इंग्लिश का फोर्थ चैप्टर कर रहे हैं, दैट्स नेम क्लासरूम का, जिसके अंदर सीन होता है, ठीक है, और जिसमें हम देख रहे थे, हम जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से मंजीत और राजू के बीच में कुछ बिट्स ऑफ पेपर्स को लेके कुछ बात होती है कि ये कचरा किसने फैलाया, और एक क्लासरूम का सीन होता है जिसमें राजू उस क्लास का मॉनिटर था। ओके, तो अब हम देखते हैं कि क्या मंजीत इस बात को माना कि वो कचरा उसी ने फैलाया था, या फिर वो उसकी सफाई करने के लिए रेडी होता है या नहीं, क्योंकि राजू उसको बोलता है कि तुमने फैलाया तब तुम ही इसे साफ करोगे। ठीक है, स्टार्ट। मंजीत बोलता है, When I didn't throw these bits of papers, why should I clean them? Manjeet कहता है कि अगर मैंने, जब मैंने इन बिट्स ऑफ पेपर्स को यानी इन कागज़ के टुकड़ों को फेंका ही नहीं, why should I clean them, तो मैं उन्हें साफ क्यों करूं? Both start quarreling. Just then the class teacher enters. दोनों ने इस बात पर झगड़ा शुरू कर दिया और तभी क्लास टीचर क्लास में आ जाते हैं। टीचर कहते हैं, boys why are you making a noise? Boys तुम लोग शोर क्यों कर रहे हो? मंजीत कहता है, sir Raju is blaming me. Raju मुझ पर आरोप लगा रहा है, मुझे ब्लेम कर रहा है sir. He says that I have thrown these pieces of paper here. ये कह रहा है कि मैंने ये कागज़ के टुकड़े यहाँ डाले हैं। He is telling me to clean the floor also. और ये मुझे फर्श साफ करने के लिए भी कह रहा है। It's not my job, ये मेरा काम नहीं है। टीचर कहते हैं, boys at first be quiet and listen to me patiently. सबसे पहले तो आप एकदम चुप हो जाइए और उसके बाद जो बात मैं कहने जा रहा हूँ उसे आप ध्यान से सुनिए। Tell me if your body becomes dirty who cleans it. आप मुझे ये बताओ कि अगर आपकी बॉडी यानी आपका शरीर गंदा हो जाता है तो उसे कौन साफ करता है? तो सभी बच्चे बोलते हैं, all we do it ourselves sir, हम इसे अपने आप करते हैं सर। टीचर फिर कहते हैं, if your room is dirty is it only your mother's duty to clean it. अगर आपका रूम गंदा हो जाता है तो क्या ये सिर्फ आपकी मदर की ड्यूटी है, आपकी माँ की ड्यूटी है कि वो इसे साफ करे? Don't you clean your room, आप अपना रूम साफ नहीं करते? राजू कहता है, yes sir I clean my room myself. हाँ सर मैं अपना रूम खुद साफ करता हूँ। टीचर कहते हैं, गुड राजू, बहुत अच्छा राजू। तभी नेहा बोलती है, sir I also sweep my room, मैं भी मेरा रूम खुद साफ करती हूँ। I fetch water with my mother from a well, मैं मेरी माँ के साथ कुएं पर से पानी भी लाती हूँ। I help her in the kitchen also, और मैं उनकी हेल्प किचन में भी करती हूँ। ठीक है, तो नेहा अपने बारे में बताती कि वो क्या क्या काम करती है। तभी बिट्टू बोलता है, sir I also help my father at our shop. Sir मैं भी अपने पापा की हमारी शॉप पर हेल्प करता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों ने ये बातें टीचर से की और टीचर ने उन्हें पूछे कुछ सवाल जिससे उनको ये समझ आए कि क्लासरूम से बिट्स ऑफ पेपर्स उठाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी या ड्यूटी किसकी है।
वर्ड्स हैं जैसे स्टार्ट क्वेलिंग होता है, झगड़ा शुरू किया, begin argumenting angrily. Just then at the same moment, noise, sound, blaming, accusing, आरोप लगाना, जॉब, टास्क या work, quiet, soundless, patiently, peacefully, without any hurry, dirty, full of dust, fetch water, to go to well and bring water, जाना और पानी लेकर आना, fetch water. Kitchen, room in which food is prepared, जहाँ खाना बनाया जाता है। Shop, place where things are sold, ऐसी जगह जहाँ चीज़ें बेची जाती हैं। It's time for your questions. Number one, who are quarrelling according to passage. इस पैसेज के अकॉर्डिंग कौन झगड़ा कर रहे थे? कौन झगड़ा कर रहे हैं? Raju and Bittu, B Raju and Neha, C Raju and Manjeet, D none of this. Your answer is C Raju and Manjeet. Second one, who enters the class when Raju and Manjeet are quarrelling. जब राजू और मंजीत झगड़ा कर रहे थे तो क्लास में किसने एंट्री की या क्लास में कौन आए? The class teacher enters the class. Class teacher class में आते हैं। Second is why are you making a noise, who says this statement. ये बात किसने कही कि तुम शोर क्यों कर रहे हो? Answer is the class teacher says this statement. ये स्टेटमेंट क्लास टीचर ने कही है, ये बात क्लास टीचर ने बोली। Third one, who says that he cleans his room himself. किसने कहा कि वो अपना रूम अपने आप साफ करता है? Raju says that he cleans his room himself. Raju ने कहा कि वो अपना रूम खुद साफ करता है। थर्ड सेकंड है, who helps her mother in fetching water from well. अपनी माँ की हेल्प कौन करता है कुएँ से पानी लाने में? Third answer is Neha helps her mother in fetching water from well. Fourth one, who says that it is not his job to clean the floor. किसने कहा कि फर्श साफ करने की ड्यूटी उसकी नहीं है? Answer is Manjeet says that it is not his job to clean the floor. Manjeet ने कहा कि फर्श साफ करने की ड्यूटी उसकी नहीं है, ये उसकी जॉब नहीं है। Last one is who helps his father at shop. Bittu helps his father at shop. Bittu अपने पापा की हेल्प उनकी शॉप पे करता है। ठीक है, तो ये वर्ड्स और ये क्वेश्चन आंसर्स आपको अपने नोटबुक में राइट करने हैं और चैप्टर रीड करना है। Okay, thanks and have nice day students.